तो आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे सांपो की जिनकी एक बाइट काफी है सौ लोग को मारने के लिए वैसे जो साप आपके गर में पाई जाते हैं उनमें इतनी जहर नहीं हो या फिर बहुत की कम जहर हो लेकिन कुछ ऐसे भी सांप जो आपका स्रीर कुछ में नहीं लाकर चलि जहरीला सांप है जो काफी सुर्तीला होता है इसके स्पीड 20 किलो मिटर पर आवर की होती है इसके काट में से दिल का दौरा या फिर कोई और बमारियां लगती है जिसका लाइज ना होने की वज़ए से इनसान की मौत हो जाती है इसका एक मिली ग्राम जहर इनसान को 15 में मारने का दम रखता है तो नंबर 9 पे है अपको ये जानकर रहने होगी कि नवर्स अमेरिका में इतने भी लोग सांपों से नक्ते हैं वो जलते इनसांतों के प्रेस को इसका जहरें इनसान की बोडी में जाते ही इनसान को कला दरना शुरू कर दिशता है और इसकी लबा इसकी बोड़ा सांथ अफरीका और नाइदर लेंड के जंगलों में पाया जाता है ये बहुत ही जहरीला होता है इसके काटने से इनसान के नाक कान मुँझ से खोन आने लगता है और इनसान के कुछी गंटों में मौत हो जाती है ये 3-5 फूट तक लंबा होता है और इसका बहुत ही हलका होता है तो नमबर 7 पे है इस्टन टाइकर ये सांथ जितने खतरना है उतने ही टर्व तो ये इसान को देखकर हमला नहीं करते बल्के बाग जाते हैं देखने कर हमला करतें तो इनसान की 30 मिनटों में ही मौत हो जाएगी तो ये आपको मिल जांगे अस्टील या जैसे देशों में ये इंसान के पैर या गर्दन पे ही वार करते हैं इनकी लंबाई 5 फुट तक होती है और इनका वजन 3 किलोग्राम तक हो सकता है तो नमबर 6 पे है रूसेल वाइपन ये साफ आपको इस्या के कई हिस्सों में देखने को मिल जाएगा इसमें हिमोटॉक् करक्ते ही इसान की बाड़ी में विटामन के की कमी से खुन चमाने लग जाती है और और औरकन फेल हो जाती है और जिससे इंसान की मौत हो जाती है तो नमबर 5 पे है ौस्पे बगाई तर ये सांग पूरी दुन्या में ही पाया जाता है लेकिन जालत करा मिटल इस केश्ग बार्त में आए साल इस साफ से 5,000 लोकों भी मौत होती है और इसकी एक बैट में 70 मिली ग्राम तक जहर होती है जो एक हाथी को मारने के लिए काफी है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं ये इनसान का क्या हाल करें तो नमबर फूर पे है बैंटेंड फ्रेट ये नूखा सा दि और ये तिन कोग्रा से 10 कुना जादा जहरीला होता है तो नमबर 3 पे है तिन कोग्रा ये सबसे लंबा जहरीला पर माना याता है इसकी लंबाई 20 फुर तक होती है और ये पहला साथ है जो गोसला बनाता है ये इनसान पे हमला करते वक्त 5 फुर तक उड़ जाता है और इसक सिव बगवान के कड़े का साप माना जाता है तो नमबर सेकंड पे है कोस्ट्रल टाइपन ये साप अस्ट्रेलिया में पाई जाती है और इनकी लंबाई 8 से 10 फुट तक होती है और इनका वजन 3 गलोगराम तक होता है और इनमें इतनी जहर होती है कि ये इनसान को एक गंटे में मारने का दम रखते है तो नमबर बन पे है इनलेंड टाइपन ये साप कोस्ट्रल टाइपन से थोड़ा सा सूटा होता है इसकी लंबाई 6 से 8 फुट तक होती है और ये साप भी अस्ट्रेलिया में ही पाया जाता है और इसमें इतनी जहर होती है कि इनसान को 45 मेंटों में ही मारने का दम रख